Hello students, welcome to my YouTube channel Maths Idol. Myself doctor Kavita Gupta. बच्चों, मैं इस चैनल के ऊपर B.Sc और इंजीनियरिंग लेवल का मैथमेटिक्स पढ़ाती हूँ। ये मेरा beta and gamma functions का चैप्टर चल रहा है, इसका ये पार्ट 2 है। इससे पहले beta and gamma function क्या होते हैं और उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस और उनकी कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज़ मैंने आपको सिखाई थी पार्ट 1 के अंदर। बेटा इससे पहले का वीडियो देख के आना ताकि ये वाला वीडियो आपको अच्छे से समझ आए। ठीक है बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज प्रॉपर्टीज़। देखो बेटा, properties of beta and gamma function. मैं थोड़ा सा रिकॉल करा दूं आपको कि beta function मैंने आपको क्या बताया था। ये देखिए, आपको अगर याद है तो beta function हमने किया था 0 to 1। ये एक इंटेग्रल है 0 to 1। पहले x लिखना है, फिर 1 माइनस x लिखो, फिर x की पावर m minus 1 और 1 माइनस x की power n minus 1। This integral is called beta function, where this m and n are positive real numbers, right? तो ये है एक तरीके से beta distribution of first kind. ठीक है, अब ये देखिए दूसरा वाला जो इंटेग्रल है, ये जो आज सीखेंगे, ये भी beta function ही होता है। इसमें इंटेग्रल है 0 से इन्फिनिटी, इधर था 0 से 1, यहाँ पर भी x m minus 1 है, इधर भी x m minus 1 था। बस यहाँ पर आपका न्यूमरेटर में एक्सप्रेशन थी 1 minus x to the power n minus 1, यहाँ पर आपकी डिनोमिनेटर में एक्सप्रेशन चली गई है 1 प्लस x, minus x की जगह 1 प्लस x आ गया, और ऊपर पावर भी देखो प्लस में है, m plus n में है। तो ये भी बीटा mn ही होता है। कैसे होता है ये देखो जरा, आप इसमें बेटा सब्सटीट्यूशन लीजिए, x upon 1 plus x को z मानो। ठीक है, देखो ऐसे याद रख लेना कि ये जो beta function की सेकंड एक्सप्रेशन मैं आपको सिखा रही हूँ, इसमें से पावर्स को हटा दो अगर, तो क्या बचेगा, x upon 1 plus x, इसको सब्सटीट्यूशन मान लिया। ठीक है, यहाँ से x निकालो, क्या आएगा, ये देखो x minus Z x आ गया, z, x को कॉमन निकाला, ये आ जाएगा। तो x मेरे पास क्या निकल कर आ गया बेटा, z upon 1 minus z। ठीक है, मुझे ये क्योंकि ऊपर सब्सटीट्यूशन करनी है तो मैं सारी चीज़ें अपने अकॉर्डिंग निकाल लेती हूँ। देखो मुझे इंटेग्रल पूरा z में बनाना है तो मैंने x की वैल्यू भी निकाल ली, मैं एक बारी 1 प्लस x की भी निकाल लेती हूँ। तो देखो मेरे पास 1 प्लस x क्या होगा, 1 plus z upon 1 minus z which is equal to 1 minus z plus z upon this, LCM लिया है सिंपल। ठीक है, तो ये आ जाएगा 1 अपॉन 1 माइनस z। और साथ में जब मैं कोई सब्सटीट्यूशन कर रही हूँ तो देखो अगर मेरे पास यहाँ पर x है x is z upon 1 minus z, तो dx कितना आ जाएगा मेरे पास बेटा, क्वोशेंट रूल लगाओगे यहाँ पे, तो 1 माइनस z का whole square, 1 minus z, z का derivative 1 minus z, 1 minus z में माइनस z dz, तो ये कितना आ गया 1 minus z plus z upon 1 minus z का whole square into dz। तो dx आ गया 1 upon 1 minus z whole square into dz। अब बेटा ये ऊपर वाले इंटीग्रल में सब्सटीट्यूट कर लो जो बीटा mn में आपको दे रखा है। तो मेरे को देखो गिवन क्या है, यही है ना integral 0 to infinity x to the power m minus 1 और नीचे है 1 प्लस x और m plus n। इसके अंदर वैल्यूज डाली बेटा। अच्छा लिमिट भी देखनी पड़ेगी इंटीग्रेशन की, क्या हो जाएंगी देखो, when x is infinity, ठीक है, इन्फिनिटी का मतलब डिनोमिनेटर should be 0, तो 1 माइनस z 0 आ जाएगा, तो z क्या आ जाएगा आपके पास 1 आ जाएगा, ठीक है बेटा। तो मेरी लिमिट क्या आ गई z की 0 से 1। अब x upon 1 plus x, x कितना है मेरा ये रहा by 1, z upon 1 minus z, ठीक है, इसकी पावर आ गई m minus 1 upon 1 plus x। देखो बेटा मेरे पास कितना है, ये रहा 2 में 1 प्लस x है मेरा 1 अपॉन 1 माइनस z, तो ये ऊपर चला जाएगा 1 minus z m plus n आ जाएगा, ठीक है। और dx मेरे पास कितना है, ये रहा 1 upon 1 minus z whole square dz, ठीक है। तो ये किससे आया, बाय 1 2 एंड 3, सारी वैल्यूज डाल दी आपने। अब देखो बेटा इसको थोड़ा z की पावर से इकट्ठी कर लो और 1 माइनस z की, तो 1 माइनस z की पावर से इकट्ठी करी तो मेरे पास ये आ जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो z 0 से 1, z to the power m minus 1, 1 minus z, ये देखो माइनस m plus m cut गया, ये आ जाएगा n minus 3 dz, ठीक है ना, यहाँ पे ये आ गया। अब देखो बेटा ये आपकी beta function की फॉर्म आ गई। देखो beta function मेरा क्या होता था, ऐसे ही याद कराया, 0 से 1 होना चाहिए, x की कुछ पावर और 1 माइनस x की कुछ पावर थी, m minus 1 और दिस, ठीक है। तो अब ये किसके पास है, इसको इससे कंपेयर करेंगे तो ये क्या आ जाएगा बीटा ऑफ m। यहाँ पे थोड़ा चेक करो, मुझे लग रहा है पावर मैंने गलत लिख दी है, माइनस 1 माइनस z की पावर, अच्छा ये बेटा 1 माइनस m plus 1 आएगा, ठीक है, यहाँ पर क्लियर। तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा n minus 1, तो ये बीटा mn के बराबर आ गया, ठीक है। तो ये भी एक फॉर्म है बेटा बीटा डिस्ट्रीब्यूशन की, इसको आप याद रखिएगा, ठीक। दूसरा देखो प्रॉपर्टी, Beta m n equal to 2 times 0 to pi by 2 cos 2m minus 1 theta sin 2n minus 1 theta d theta। ठीक है, देखो ये कैसे आता है, इसको देखो। हमारे पास बीटा क्या होता है, बीटा mn function क्या होता है, by definition 0 to 1 x 1 minus x, ये m minus 1 n minus 1 ऐसे ही लर्न कराया है। इसमें कुछ सब्सटीट्यूशन करते हैं। देखो put x equal to cos square theta, क्योंकि साइन और कॉस की फॉर्म में लेकर आना है मुझे, तो dx क्या हो जाएगा मेरा -2 cos theta sine theta d theta। ठीक है, अब देखो when x is 0 आपके पास आ गया cos square theta is 0 implies cos theta 0 implies theta क्या आ गया 1। ऐसे बेटा जब when x is 1 तो हमारे पास आ जाएगा cos square theta 1, यानी कि cos theta आपने 1 लिया तो थीटा कितना आ जाएगा पाई बाय 2। ठीक है, तो हमारा ये इंटीग्रल किस में कन्वर्ट हो जाएगा, थीटा सॉरी ये आ जाएगा cos theta की वैल्यू 0 कब होती है, जब पाई बाय 2 है, और cos theta की वैल्यू 1 कब होती है, जब ये थीटा 0 होता है। ठीक, तो ये हमारे पास बेटा इंटीग्रल आ जाएगा पाई बाय 2 से 0। ठीक है, और वैल्यू डालो इसके अंदर, देखो x to the power m minus 1 है तो cos square theta की पावर m minus 1 और 1 माइनस x कितना है cos square theta, उसकी पावर है n minus 1 और dx है मेरा बेटा -2 sine theta cos theta d theta। All right, इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं बेटा। देखो पाई बाय 2 से 0 -2 बाहर निकाला, अंदर बचा cos 2m minus 2 theta, 1 minus cos square theta होता है बेटा साइन स्क्वायर थीटा, उसकी पावर है n minus 1 और ये sine theta cos theta d theta। अब देखो बेटा ये वाला जो बाहर वाला माइनस साइन है इसको मैंने कवर करके क्या किया, लिमिट्स ऑफ इंटीग्रेशन चेंज कर दिया। आपको पता है अपर लिमिट को लोअर लिमिट बना दो और लोअर को अपर लिमिट बना दो तो माइनस साइन आ जाता है, तो वो चीज़ मैंने यूज़ कर ली। अब बेटा कॉस की पावर से इकट्ठी कर लो, तो कॉस की पावर इकट्ठी करी तो ये आ गया। ऐसे ही साइन की पावर से इकट्ठी कर लो बेटा तो ये आ जाएगा। ठीक है, इसको सॉल्व किया तो मेरे पास क्या आ गया, 2 times 0 to pi by 2 cos 2m minus 1 theta sine 2n minus 1 theta d theta। यही मुझे प्रूफ करना था, तो बीटा mn इसके भी बराबर होता है। तो जब भी क्वेश्चन में कॉस और साइन की टर्म्स दिखाई दें तो आप इसको इस तरीके से भी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर तो आप एक और प्रॉपर्टी देखिए, थर्ड आएगा, ये है आपके पास बेटा 0 to pi by 2 sine p x cos q x d x is equal to 1 by 2 beta p plus 1 by 2 q plus 1 by 2, ठीक है, right, where p is greater than -1, q is greater than -1। देखो बेटा ये तो बहुत आसान ऊपर से ही निकल आया है। देखो हमने अभी अभी ऊपर जो देखा है बीटा का फंक्शन एक्सप्रेशन इस फॉर्म में, कॉस और साइन की फॉर्म में, इसी से कंपेयर कर लो, ठीक है। देखो मैं ऊपर वाली प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके दिखा देती हूँ आपको। बाय the above property हमारे पास क्या आया है, बीटा mn जो था हमने शो किया 2 times 0 to pi by 2 cos 2m minus 1 theta sine 2n minus 1 theta d theta. इस 2 को बेटा नीचे उतार लाए तो ये आ जाएगा निकल कर 0 to pi by 2 cos 2m minus 1 theta sine 2n minus 1 theta d theta, ठीक है बेटा। अब देखो आपको जो एक्सप्रेशन दी हुई है क्वेश्चन में 0 to pi by 2 sine p x cos q x, इसको कंपेयर कीजिए इस वाली एक्सप्रेशन से, ठीक है। तो देखो मैं कहती हूँ इसका नाम रख दिया स्टार, ठीक है। अब 0 to pi by 2 sine p x और कॉस क्यू एक्स तो मुझे क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। हमने क्या करना है, इसको कंपेयर करेंगे, compare this expression with the right hand side of star. Right hand side क्या है स्टार की, देखो 0 to pi by 2, that is 0 to pi by 2 sine क्या है 2n minus 1 theta और cos 2m minus 1 theta d theta. इससे कंपेयर करो इसको बेटा, तो आपको क्या पता चला, हमें पता चलेगा p तो है 2n minus 1 के बराबर और q है बेटा 2m minus 1 के बराबर, ठीक है। तो यहाँ से n क्या निकल आया p plus 1 by 2 और यहाँ से m क्या निकल आया q plus 1 by 2, ठीक है। तो आपको पता है कि this integral is equal to beta m n और बाहर है 1 बाई 2, ठीक है। तो ये वाला इंटीग्रल किसके बराबर आ गया, this imply 0 to pi by 2 sine p x cos q x d x किसके बराबर आ जाएगा 1 बाई 2 beta mn, तो ये आ जाएगा q plus 1 by 2 और p plus 1 by 2। M और n की मैंने वैल्यू डाल दी, ठीक है। अब आपको पता है कि बीटा mn जो है वो बीटा nm के भी बराबर होता है, तो हम क्या लिखेंगे 1 बाई 2 बीटा, इसको निकाल दिया p plus 1 by 2 इधर कर दिया और q plus 1 by 2 इधर कर दिया, ठीक है बेटा। ये भी बीटा डिस्ट्रीब्यूशन की एक, beta function की एक प्रॉपर्टी है कि beta mn beta nm के बराबर होता है। तो बेटा आपको जो प्रॉपर्टी याद रखनी है ना वो इस फॉर्म में याद रखें जो मैंने अब प्रूफ करी है, क्या कि अगर साइन की कुछ पावर हो, देखो ऐसे याद करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए, लर्न क्या करना है आपको प्रॉपर्टी क्वेश्चन में यूज करने के लिए कि अगर 0 से पाई बाय 2 दे रखी हो लिमिट, साइन लिखो और फिर कॉस एक्स लिखो, ठीक है, साइन एक्स कॉस एक्स लिखो, साइन की कुछ पावर ले लो, कॉस की कुछ पावर ले लो। This is equal to half of beta. क्या होना चाहिए अंदर, देखो जो पावर है पी की, साइन की जो पावर है उसके अंदर 1 ऐड किया डिवाइडेड बाय 2, ऐसे कॉस की जो भी पावर है उसके अंदर 1 ऐड किया डिवाइड बाय 2। ठीक है बच्चों, इस तरीके से इसको याद रखिएगा। क्लियर? देखो इस पे एक दो क्वेश्चंस देखिए आप, ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। देखो क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पर 0 to pi by 2 sine p x multiplied by 0 to pi by 2 sine p plus 1x dx is equal to pi by 2 p plus 1। देखो कैसे सॉल्व होगा बेटा, देखो दो डिस्ट्रीब्यूशन है ना, दो इंटेग्रल्स है ना, दोनों अलग अलग ले लो। ये लिया हुआ है आपने, इसको आप ऐसे लिख सकते हो साइन पी एक्स, इसमें कॉस नहीं है ना तो कॉस 0x लिख दूं, कॉस की पावर 0, सॉरी एक्स ये लिख सकती हूँ मैं, ठीक है, anything to the power 0 is 1। तो अब इसको फॉर्मूला लगाओ, ये किसके बराबर है 1/2 ऑफ बीटा। मैंने क्या बताया था, साइन की जो भी पावर है उसमें +1 करो डिवाइड बाय 2 करो। ऐसे ही बेटा कॉस की जो भी पावर है उसमें +1 करो और डिवाइड बाय 2 करो। तो ये क्या आ गया 1/2 beta p plus 1/2 half. ठीक है, ऐसे दूसरे वाला इंटेग्रल बेटा कंसीडर कर लो, वो है 0 to pi by 2 sine p plus 1x, ये है आपके पास। देखो इसको क्या लिख सकते हो आप, साइन p plus 1x, ठीक है, कॉस 0x, जो टर्म नहीं थी हमने उसकी पावर 0 करके लिख ली। तो this is equal to 1/2 of beta, क्या आएगा, जो भी पावर है साइन की उसके अंदर +1 डिवाइडेड बाय 2। ऐसे ही बेटा कॉस की जो भी पावर है उसमें +1 डिवाइडेड बाय 2, तो ये क्या आ जाएगा 1/2 beta of p plus 2/2 half. Clear? अब दोनों को मल्टीप्लाई कर दे। देखो क्वेश्चन में जो लेफ्ट हैंड साइड आपको दे रखी है वो है 0 to pi by 2 sine p x multiplied by 0 to pi by 2 sine p plus 1x d x। तो बेटा ये जिसके भी बराबर आए हैं 1/2 बीटा यही आया है, और ये वाला आया था 1/2 बीटा कितना आया है p plus 2/2 half, इसके बराबर आ गए। हमने ये दोनों के दोनों लिख दिए। ठीक है बेटा, आप देखो आपको इनको आपस में सॉल्व करके पाई बाय 2 ये लेकर आना है, pi by 2 p plus 1। अब अगर आपको याद हो तो मैंने relation between beta and gamma function में आपको करवाया था, क्या करवाया रिलेशन, बीटा एम एन किसके बराबर होता है, gamma m gamma n upon gamma m plus 1। बेटा पार्ट 1 देखिए इस टॉपिक का, इससे पहले वाली वीडियो में ये चीज़ें सिखा रखी हैं। अब ये यूज़ करो, देखो पहले वाले m का जो भी पहला नंबर लिखा होता है उसका गामा लिया, फिर दूसरे वाले नंबर का गामा लिया, नीचे दोनों का एडिशन किया। ऐसे ही सिखा रखा है आपको, राइट। ऐसे ही बेटा दूसरे में देखो, पहले फर्स्ट वाले नंबर का गामा लिखा, फिर दूसरे नंबर का गामा लिखा और नीचे दोनों ऐड कर दिए, राइट। यही बनेगा आपके पास। अब देखो आपको p plus 1 की टर्म्स रखनी है अपने पास, राइट। अब ये देखो सबसे पहले तो ये 1/2 और 1/2 को मल्टीप्लाई किया तो ये 1/4 आ गया। गामा हाफ, गामा हाफ दो बार ये आ रहा है, इनको साइड में कर लिया, ठीक है। और नीचे वाली टर्म्स को आपने ये क्या बना देखो, p plus 1/2 है ये गामा, इसको एज it is रखा अभी मैंने, और न्यूमरेटर में जो आपके पास है गामा p plus 2, इसको भी मैंने अभी ऐसे ही रख लिया, राइट। और नीचे देखो डिनोमिनेटर में क्या करेंगे, ये आपके पास क्या बन गया है, p plus, अगर एलसीएम लेते हो तो ये p plus 2/2 बना हुआ है, ठीक है। और नीचे ये दूसरे वाला, ये वाला जो बना हुआ है ये क्या बना हुआ है, p plus 3/2 है, ठीक है। अब देखो बेटा यहाँ पे भी हम प्रॉपर्टीज यूज करेंगे। देखो गामा हाफ किसके बराबर होता है, रूट पाई, तो रूट पाई और रूट पाई दो गामा हाफ है तो root pi into root pi pi हो गया, तो ये तो आ गया पाई बाय 4, ठीक है। ऊपर न्यूमरेटर वाले अभी हमने सेम रखे, ये वाला इससे कैंसिल कर दिया, ठीक है। और नीचे आ जाएगा आपके पास p plus 3/2। Clear है यहाँ तक, राइट। अब आप एक और गामा की प्रॉपर्टी यूज करेंगे। देखो gamma function की, गामा ऑफ n क्या होता है बेटा, एक नंबर बाहर निकालो कम करके n minus 1 gamma n minus 1, ठीक है। तो ऐसे ही बेटा p plus 3/2 का गामा किसके बराबर होगा, देखो जिसका गामा लिया उसके अंदर एक कम किया और अंदर भी वही वाले का गामा कर दिया एक कम का, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, देखो सॉल्व करोगे तो आप यहाँ पर p plus 3 minus 2, तो p plus 1/2 और अंदर भी गामा आ जाएगा p plus 1/2 का, ठीक है। तो this is equal to pi by 4 p plus 1/2, तो न्यूमरेटर में एज it is, नीचे वाला बन जाएगा p plus 1/2 gamma p plus 1/2। अब इससे ये कट गया बेटा मेरे पास, तो मेरे पास एक्सप्रेशन आ गई पाई बाय 4, और ये अब उसका रेसिप्रोकल करके लिख लेती हूँ ताकि सिंप्लीफाई हो जाए, तो ये बन जाएगा pi by 2 p plus 1। All right, तो इस तरीके से बेटा देखो कितनी सारी प्रॉपर्टीज एक ही क्वेश्चन में हमने यूज कर ली, राइट। और देखिए क्वेश्चन साहब, यहाँ prove that 0 to 1 x to the power m minus 1 plus x to the power n minus 1 dx upon 1 plus x to the power m plus n is equal to beta m n। ठीक है, अब देखो बेटा, ये आपको इस तरीके से क्वेश्चन गिवन है। आप ये देखिए, ये तो आपको दिख रहा है कि ये x और 1 प्लस x है और पावर है m minus 1 और m plus 1। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन जो हमारा बीटा डिस्ट्रीब्यूशन की, beta function की मैंने आज सेकंड फॉर्म आपको कराई थी, क्या करवाई थी वो मैंने आपको कराई थी, beta m n is equal to 0 to infinity x की कुछ पावर और डिनोमिनेटर में 1 प्लस x की पावर, यही कराया था। उससे देखा लग रहा है कि इससे कंपेयर करने से हमें थोड़ा फ़ायदा हो सकता है, ठीक है ना। तो हम इससे शुरू करते हैं। देखो हमें पता है कि बीटा एम एन होता है 0 to infinity x m minus 1 1 plus x to the power m plus n d x। मतलब मैंने पहले राइट साइड कंसीडर कर ली। इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, 0 to 1, ठीक है, और नीचे है ये 0 to 1 और 1 से इन्फिनिटी, इंटेग्रल ब्रेक किया हमने टू डिफरेंट लिमिट्स के अंदर डेफिनेट इंटीग्रल की प्रॉपर्टी यूज करके, ठीक है, यहाँ तक आ गया। अब देखो ये 0 to 1 को हमने अपने पास रखा, अभी हमने 1 to infinity वाला कंसीडर कर लिया। क्यों किया 1 to infinity? देखो क्वेश्चन के अंदर जो मेरे को प्रूफ करना है उसमें ऑलरेडी लिमिट 0 to 1 ही चाहिए, तो मैं 0 to 1 वाले को क्यों परेशान करूं, मुझे किसको हैंडल करना चाहिए, 1 से इन्फिनिटी वाले को हैंडल करना चाहिए। तो मैंने ये वाला कंसीडर कर लिया, ठीक है, 1 से इन्फिनिटी वाला। अब देखो इसको 0 से 1 बनाना है हमें, तो हमें कोई सब्सटीट्यूशन कर ले, तो देखो क्या सब्सटीट्यूशन ले, x को 1/t। मैंने थोड़ा सा इसलिए सोचा कि मुझे इन्फिनिटी लाना है, तो इन्फिनिटी के लिए समथिंग इन the denominator हो तो बन जाता है आपके पास ना। तो जैसे x equal to 1/t है, इसमें देखो अब आप x को 1 डालोगे यहाँ पर तो आपके पास क्या आ जाएगा, x को 1 डाला तो t भी 1 आ गया, और x को आपने इन्फिनिटी डाला तो क्या आ गया, t 0 आ गया। और मुझे लिमिट क्या चाहिए, 0 और 1। तो जब भी 0 को इन्फिनिटी में या इन्फिनिटी को 0 में कंसीडर करना हो, चेंज करना हो, तो ये इस तरीके की रेसिप्रोकल वाली जो x equal to 1/2 वाली सब्सटीट्यूशन है ये काम आ जाती है, ठीक है। और देखो dx क्या हो जाएगा, -1/t square dt, ठीक है। तो ये किसके बराबर आ जाएगा, अब देखो बेटा x 1 था आपके पास तो t 1 है, x infinity है तो t आपके पास 0 है। x की जगह डाला 1/t, तो 1/t की power m minus 1, 1 upon 1 plus x क्या आ जाएगा, 1 upon 1 plus t m plus n, और dx की जगह आ जाएगा -1/t square dt, ठीक है बेटा। इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। देखो t आ जाएगा 1 से 0, माइनस साइन मैंने बाहर निकाल दिया। अब t की पावर्स कलेक्ट कर लेते हैं जितनी हो सकती है, -m plus 1, और ये आ जाएगा साथ में आपके पास ऊपर 1/t square से माइनस टी, ठीक है। और नीचे ये क्या बन जाएगा, t plus 1 की पावर m plus n और t की पावर m plus 1 जो ऊपर चला गया, ठीक है। सिंपल सॉल्व किया बेटा मैंने LCM वगैरह लेके।
T की पावर देखो, अब ये t है 1 से 0 और बाहर है नेगेटिव, तो इसको मैं t 0 से 1 कर लूँ। अब t की पावर्स कितनी आ जाएंगी, minus m plus 1 minus 2 plus m plus n, base same हो तो पावर्स ऐड हो गई, और नीचे है आपके पास t plus 1 की पावर m plus n। ठीक है, इसको सॉल्व करो बेटा, ये किसके बराबर है, देखो t है आपका 0 से 1 और t की पावर कैलकुलेट हो जाएंगी अब, माइनस m plus m cut गया, n upon minus n minus 1 आ जाएगा। ठीक है, t plus 1 m plus n d t। तो ये बेटा अब किसके बराबर आ गया, इसमें t को चेंज कर लो, डेफिनेट इंटीग्रल ही बना लो। ठीक है, चेंजिंग डेफिनेट इंटीग्रल में आपको पता है ना हम वेरिएबल चेंज कर लेते हैं, changing t to x property बना दी हमने डेफिनेट इंटीग्रल की। तो ये मेरा बन गया x 0 से 1 x to the power n minus 1 x plus 1 m plus n d x, definite integral की फर्स्ट प्रॉपर्टी। क्लियर। अब आपके पास ये आ गया, तो हमारे पास एक ये एक्सप्रेशन आ गई, ठीक है, और इसके अंदर देखो ये था मेरे पास। ठीक है, तो बाय 1 एंड 2 देखो फर्स्ट इंटीग्रल को मैंने चेंज नहीं किया, उसको मैंने एज it is रख दिया, सेकंड इंटीग्रल मैंने उसके बराबर प्रूफ कर दिया जो नीचे लिखा है 2 में। तो बाय 1 एंड 2 मेरे पास क्या आ जाएगा, बाय 1 एंड 2 मेरे पास आ गया beta m n is equal to, जो पहले वाला इंटीग्रल था वो तो मेरा ऑलरेडी ठीक ही था, वो तो एज it is रह गया। ठीक है, साथ में दूसरे वाला इंटीग्रल मेरा अभी अभी निकल कर आया 2 से ये। क्लियर, इन दोनों को ऐड कर दो, देखो 0 to 1 x m minus 1 plus x n minus 1 upon 1 plus x m plus n d x। All right class, तो ये इस तरीके से आपने क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। क्लियर। तो बेटा एक क्वेश्चन मैं आपको अभी और कराना चाहूंगी। ये देखो मेरे पास है prove that 0 to 1 x square dx 1 minus x to the power 4 into 0 to 1 dx upon 1 plus x to the power 4 pi by 4 root 2। ठीक है, ये प्रूफ करते हैं। देखो बेटा फर्स्ट वाला इंटीग्रल देखिए आप, ये आपके पास क्या है 0 to 1 x square upon 1 minus x to the power 4 dx। इसको तो आप ठीक कर सकते हो, देखो 0 to 1, इसको मैं लिख देती हूँ x square 1 minus x to the power 4 की पावर क्या आ जाएगी माइनस हाफ।
ठीक है, क्योंकि ऊपर जाएगा तो पावर नेगेटिव हो गई। अब आपको पता है इसको अगर मैं beta function से कंपेयर करूँ तो x की कुछ पावर और 1 माइनस x की कुछ पावर हो तो ठीक होता है मेरे पास। तो मेरे पास तो 1 माइनस x की पावर 4 आ गया, तो जो चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट करती है हम उसी को कुछ सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। तो मेरे को x to the power 4 problem create कर रहा है तो मैंने इसी को सब्सटीट्यूट कर लिया, ठीक है। तो x क्या आ जाएगा मेरा z 1/4, तो dx क्या आ जाएगा बेटा मेरा 1/4 dz 1/4 minus 1, तो ये कितना हो जाएगा -3 by sorry 1/4 z 1/4 minus 1 is -3/4 into dz। और देखो बेटा जब आपका x 0 है तो z कितना है 0, और जब x 1 है तो z कितना आ जाएगा मेरा 1 आ जाएगा। इनको ऊपर सब्सटीट्यूट करो बेटा, देखो 0 से 1 x square की जगह आ जाएगा z की पावर 1/4 उसका स्क्वायर 1 माइनस x की पावर 4 को मैंने z माना हुआ है, और dx की जगह पे क्या आ गया 1 by x this one. Clear. अब बेटा क्या करते हैं, z की सारी पावर्स को इकट्ठा कर लो, तो ये आ जाता है आपके पास 1/2 माइनस 3/4 और 1 माइनस z की पावर्स कलेक्ट करी तो मेरे पास ये आ जाएगा। क्लियर। और 1/4 मैंने बाहर निकाल लिया। इसको सॉल्व करो बेटा, ये किसके बराबर है, देखो z की कितनी पावर बन गई 1/2 माइनस 3/4 है, तो 4 2 माइनस 3 माइनस 1/4 और 1 माइनस z की पावर कितनी हो गई माइनस हाफ। इसको कैसे सॉल्व करते हैं बेटा, देखो ये बीटा ऑफ क्या बताया था, z की जो पावर है उसमें +1 और 1 माइनस z की जो पावर है उसमें +1। ऐसे कराए हुए क्वेश्चंस फर्स्ट पार्ट में, बट वीडियो की फर्स्ट पार्ट देखिए उसमें ये क्वेश्चंस मैंने बहुत कराए हैं। और ये हो जाएगा this one. तो ये पहला इंटीग्रल तो बेटा मेरा सॉल्व हो गया। अब मैं सेकंड इंटीग्रल कंसीडर करती हूँ। मेरा सेकंड इंटीग्रल है बेटा 0 to 1 dx upon 1 plus x to the power 4, ये है मेरा सेकंड इंटीग्रल। अब देखो बेटा इसमें ना नीचे डिनोमिनेटर में 1 plus x to the power 4 की टर्म आ गई। अगर ये 1 minus x to the power 4 होता तो मैं यहाँ पर भी x4 को z मान लेती, क्योंकि मेरी एक्सप्रेशन के अंदर 1 माइनस x होता है बीटा डिस्ट्रीब्यूशन में। यहाँ पर है 1 plus x to the power 4, तो इसमें मैं क्या करूँगी, कुछ और सब्सटीट्यूशन करनी पड़ेगी। तो हम ले लेते हैं लेट एक्स स्क्वायर को मैंने ले लिया tan theta, ताकि मेरा ये क्या बन जाए 1 plus tan square theta type बन जाए, जिसको मैं सेक्स स्क्वायर थीटा लिख सकूँ। फिर सेक को मैं 1 बाय कॉस फॉर्म में ले सकती हूँ, तो साइन कॉस फॉर्म आने शुरू हो जाएगी बीटा डिस्ट्रीब्यूशन की, beta function की, ठीक है। तो यहाँ से बेटा मेरे पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर को ये लिया तो 2x dx किसके बराबर आ जाएगा, tan theta की जगह sec square theta d theta. Clear.
अब देखो यहाँ से मेरे पास dx क्या आ गया, sec square theta d theta upon 2x, तो sec square theta d theta d 2x की जगह लिख दिया रूट टेन थीटा। क्लियर। यहाँ पे और देखो when x is 0 तो आपके पास क्या है, tan theta 0, यानी कि थीटा कितना आ गया 0। लिमिट ऑफ इंटीग्रेशन चेंज होती है ना बेटा, when x is 1 तो tan theta कितना आ गया 1, तो थीटा कितना आ गया आपके पास पाई बाय 4। ये वैल्यूज बेटा यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो तो मेरे पास आ जाएगा 0 to pi by 4, dx की जगह पे बेटा मैंने लिख दिया sec square theta d theta upon 2 root tan theta, और 1 प्लस x4 की जगह पे क्या आएगा, देखो x square tan theta तो x4 कितना हो गया tan square theta. Clear. इसको सॉल्व करो, देखो मेरे पास क्या आएगा 0 to pi by 4 sec square theta d theta upon 2 tan theta under root, ठीक है, 1 plus tan square theta sec square theta, उसका अंडर रूट ले लिया तो सेक थीटा आ गया, ठीक है, और ये इससे कट जाएगा। अब देखो सेक थीटा को मैं लिख सकती हूँ 1 अपॉन कॉस थीटा, 1/2 को मैंने बाहर निकाल लिया, राइट, और रूट टेन थीटा को मैं क्या लिख सकती हूँ, रूट साइन थीटा और रूट कॉस थीटा। क्लियर। तो ये मेरा किस में कन्वर्ट हो गया बेटा, देखो ये मेरा इसमें कन्वर्ट हो गया रूट साइन थीटा, और ये root cos theta upon cos theta क्या हो जाएगा, रूट कॉस थीटा। क्लियर। इसको मैं ये भी लिख सकती हूँ, देखो आपको पता है साइन 2 थीटा कितना होता है मेरा, 2 sine theta cos theta ना, तो पहले मैंने इन दोनों को एक ही अंडर रूट साइन में ले लिया और अब मैं इसको लिख देती हूँ साइन 2 थीटा बाई 2, ठीक है ना, सबको समझ आया, क्योंकि 2 साइन थीटा क्या होता है, साइन 2 थीटा क्या होता है, 2 साइन थीटा कॉस थीटा, उससे लिखा मैंने। तो बेटा देखो ये मेरा अब इसमें कन्वर्ट हो गया, राइट। अब देखो आपको पता है साइन और कॉस की जो फॉर्म होती है beta function की, वो आपको 0 to pi by 2 limit चाहती है। तो मेरे पास यहाँ पे साइन थीटा होना चाहिए था, साइन 2 थीटा है, तो मैं 2 थीटा को कुछ सब्सटीट्यूट कर लेती हूँ, ठीक है। तो 2 थीटा को मैंने 5 माना, तो जब थीटा 0 है तो 5 भी 0 आ जाएगा, और जब थीटा मेरा पाई बाय 4 है तो मेरा 5 कितना आ जाएगा बेटा, 2 into pi by 4 which is pi by 2। तो मेरी लिमिट भी ठीक हो गई बेटा, इस वाले एक्सप्रेशन में डाला तो 0 टू पाई बाय 4 की जगह पे आ गया 0 टू पाई बाय 2, अंदर आ जाएगा साइन फाई अंडर रूट, और डी थीटा की जगह पे क्या आ जाएगा मेरा, यहाँ पे देखो 2 डी थीटा क्या है, डी फाई, तो डी फाई बाय 2। क्लियर। तो ये बेटा मेरा किसके बराबर आ गया, 1 बाय 2 रूट 2 0 to pi by 2। अब साइन फाई है तो ऊपर ले गए इसको, तो साइन फाई को मैं साइन फाई की पावर 1/2 कर सकती हूँ, जो अंदर आ गया तो माइनस, ऊपर चला गया तो न्यूमरेटर में माइनस हो गया। ठीक है बेटा, अब देखो इसको किसके बराबर लिखेंगे, अगर आपको याद है तो मैंने क्या सिखाया, 0 से पाई बाय 2 हो, साइन की कुछ पावर हो, कॉस की कुछ पावर हो, तो हम उसको beta function की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे कॉस की कोई टर्म नहीं है, तो मैंने उसको क्या लिख लिया, कॉस 0 फाई। ठीक, तो अब ये किसके बराबर आएगा, देखो बीटा साइन की जो भी पावर है उसमें +1 डिवाइडेड बाय 2, ऐसे बेटा कॉस की जो भी पावर है उसमें +1 डिवाइडेड बाय 2, राइट। तो ये बन गया मेरा 1/4 1/2। ठीक, तो मेरा यहाँ तक आ गया बेटा ये इसके अंदर, क्लियर। अच्छा, और देख लेते हैं हम कुछ छोड़ तो नहीं आए ऊपर, यहाँ पे डी थीटा, राइट। चलिए अब देखो वैल्यूज डालते हैं बेटा। ऊपर जो हमारे को गिवन इंटेग्रल था उसी को कंसीडर कर लो, 0 से 1 x square d x upon 1 minus x to the power 4 d x, 0 to 1 d x upon 1 plus x to the power 4। इसके अंदर वैल्यूज डाल दो बेटा। जो मेरा ऊपर वाला इंटेग्रल आया था वो ये आया है, ठीक है, और जो नीचे वाला इंटेग्रल आया वो क्या आया, 1/2 √2 beta 1/4 1/2। Clear. अब इसको सॉल्व कर लो बेटा। देखो ये क्या आ जाएगा, 1/4, इसके अंदर बीटा 3/4 में रिलेशन यूज कर रही हूँ, relation between beta and gamma function. पहले beta gamma of first function number, फिर गामा ऑफ सेकेंड नंबर, और नीचे दोनों ऐड हो जाते हैं। ऐसे बेटा यहाँ पे करो, gamma of first number gamma of second number, नीचे दोनों ऐड हो जाएंगे, राइट। इनको सॉल्व करो, देखो ये सारे मैंने बाहर कर दिए पहले। अब gamma of 3/4 as it is, gamma half की जगह रूट पाई, और नीचे बन गया ये कितना आ गया 3/4 प्लस 1/2, तो 4 LCM लिया तो ये 5/4, ठीक है। तो ये बना गामा ऑफ 5/4। इधर देखो गामा ऑफ 1/4, गामा हाफ की जगह रूट पाई, और नीचे ये क्या बन जाएगा 3/4, ठीक है। इससे ये कैंसिल हो गया, root pi into root pi pi हो गया, पाई बाई 8 √2, और ये बच गया बेटा मेरा 1/4 गामा 5/4। अब देखो बेटा गामा 5/4 किसके बराबर होगा, आपको पता है प्रॉपर्टी, एक नंबर कम करके 5/4 माइनस 1 करके अंदर भी वही आ जाता है, प्रॉपर्टी है ना गामा की। तो ये 1/4 गामा 1/4, राइट। तो मैं इसकी 5/4 की जगह पे लिख देती हूँ 1/4 1/4 गामा 1/4। इससे ये कैंसिल हो गया, 4 से ये कैंसिल हो गया, तो मेरा आंसर क्या आ गया पाई बाय 2 √2। तो मुझे क्या प्रूफ करना था, पाई बाय 4 √2 प्रूफ करना था। तो क्या हम 2 कहीं छोड़ा है ऊपर, देखें जरा, ये देखो इस वाले इंटीग्रल में बेटा मुझे लग रहा है मैं 2 कहीं पे छोड़ आई हूँ, ठीक है। अच्छा सॉरी, ये √2 बाई 2 था तो ये ठीक था, यहाँ पे आएगा ये 2 √2, तो 1 by 2 √2 0 to pi by 2 यहाँ तक भी ठीक है। जब हमने t को 1 by 2 0 √2 0 to pi by 2 sine minus, यहाँ तक तो ठीक है बेटा ये बिल्कुल। अब ये बन जाएगा, अच्छा सॉरी, जब यहाँ पे साइन और कॉस वाली फॉर्म यूज करते हैं तो बेटा बीटा ये होता है, देखो beta m n 1 by 2 is equal to 0 to pi by 2 sine 2 p x sine m x cos n x d x, ये फॉर्मूला होता है बेटा, ठीक है ना। तो यहाँ पे 1 बाई 2 होता है तो मैं उसका 1 बाई 2 लिखना भूल गई थी, क्लियर। तो इसको ठीक कर लेना बेटा, तो ये 1 बाई 4 √2 हो जाएगा, राइट। तो ये 4 4 16 आ गया, तो यहाँ पर भी बेटा 16 आ जाएगा। अब ये 16 है तो ये कट के जो भी आएगा आप देख लेना इसमें किससे काटा, ये यहाँ पे अब एक 2 एक्स्ट्रा बचता आ रहा था ना बेटे, तो वो 4 आ जाएगा आपका यहाँ पे, राइट। देख लेना बेटा कैलकुलेशन आप ठीक कर लेना। तो ये आ जाएगा आपका पाई बाय 4 √2। तो बेटा इस तरीके से आप बीटा और gamma function के क्वेश्चन प्रॉपर्टीज की हेल्प से सॉल्व कर सकते हैं। So I am winding up this lecture here बेटा। अब इस lecture में बस एक टॉपिक रह गया आपका लेजेंडर्स डुप्लीकेशन फॉर्मूला, जिसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगी, उसमें आप वॉच कर लेना, ठीक है बेटा। टिल then बच्चों पढ़ाई करते रहें, ऑल the best.